और बड़ी खबर पाकिस्तान से आ रही है तो उशा खाना केस में इम्रान खान की इसलामबाद हाई कोर्ट में पेशी होनी है और इम्रान खान लाहोर से सड़क रास्ते से इसलामबाद के लिए रवाना हो चुके हैं इम्रान के काफिले के साथ बड़ी संख्या में उनके समर्थक बे जुट रहे हैं जगजगा उनका स्वागत किया जा रहा है इस बीच उनके काफिले की तीन गाडियों के आपस में टकरानी के खबर आ रही है इम्रान के गाड़ी काफि आगे निकल चुकी है और कई गाड़ियां पीछे रह गई है उधर इसलामबबाद में पुलिस पीटी आई समर्थकों को हिरासत में लेकर उन्हें हटाने की कवायत में लगी है दो तस्वीरें इम्रान खान इसलामबबाद के लिए रवाना और इस दौरान तीन गाड़ियां आपस में टकरा गई है एक गाड़ी पलट गई है आप तस्वीरों में देख सकते हैं इम्रान खान तोशा खाना केस में उन्हें अदालत में पेश होना है और इसके लिए लाहोर से इसलामबबाद के लिए रवाना हो चुके हैं कुछ दिनों पहले जिस तरह से लाहोर में घमासान हुआ था सुरक्षा बलो और इम्रान खान के समर्थकों के बीच उसे देखते हुए आज पहले ही इसलामबाद में PTI समर्थकों को हटाया जा रहा है पुलिस उन्हें हिरासत में ले रही है